Hello students, welcome to my YouTube channel aim on target. दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं 1.4 का जो क्वेश्चन छूटा हुआ था, एक दो क्वेश्चन, और जो आप लोगों का डाउट था मैंने बोला था कि आप लोग बताइएगा, तो एक लड़के ने बोला है डाउट उसका, उसको भी बता देते हैं। और 1.4 का पार्ट 2, ठीक है, इसमें क्वेश्चन नंबर 3 बचा हुआ था, उसको आज हम लोग कर लेंगे। ये वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। और जो लड़के आज पहली बार चैनल पे आ रहे हैं उनको जानकारी के लिए मैं बता दूं कि हमारे इस चैनल पे मैट्रिक का तैयारी बिल्कुल मुफ्त में कराया जा रहा है, सभी सब्जेक्ट का। ओके, आज क्वेश्चन नंबर 3 बताने से पहले हम आपको जो डाउट है, एक लड़के ने क्वेश्चन नंबर 2 का क्वेश्चन नंबर 5, मतलब 2 का 5 पूछा है। क्वेश्चन नंबर 2, किताब लेके बैठिएगा, पांचवा पूछा है, किताब लेके बैठिएगा। मेरे सामने दोनों लैंग्वेज में किताब होते रहता है क्योंकि दोनों लैंग्वेज से हमको पढ़ाना होता है। छः बटा पंद्रह था, ठीक है, छः बटा पंद्रह। अब इसमें बोला है कि सर हर चीज़ हम समझ गए हैं, लास्ट में जब डेसिमल में बदलना है उसको तो कैसे बदलना है। तो देखिए सबसे पहले आप छः को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे तीन, ठीक, छः को दो गुणे तीन लिख सकते हैं। पाँच को क्या लिख सकते हैं, पाँच गुणे तीन, हम इधर आ जाते हैं, पाँच गुणे तीन। अब यहाँ पे आप एक चीज देख रहे हैं, तीन तीन दोनों ऊपर है तो इसको कटा दीजिए, तो बचा क्या, दो बटे पाँच। अब यहाँ पे आपको एक लैंग्वेज लिखना है, यहाँ पे लिखिएगा दो बटे पाँच को हम दो के पावर एम गुणे पाँच के पावर एन के रूप में व्यक्त करने पर, ठीक, जब इसको हमको हमको दशमलव में बदलना है उस समय जब हम इसको व्यक्त करेंगे किस चीज में, दशमलव के रूप में, ध्यान से समझिएगा। और शायरी आज भी आया है, बताएंगे लास्ट में, शायरी भी सुनाएंगे। पहले जो लड़का का डाउट है भाई कि सर कैसे हो गया, थोड़ा हमको बता दीजिए, ठीक, तो ये आया है करने पर। अब देखिए दो बटे पाँच, यहाँ पे लड़का फंसा है कि सर पाँच है, तो देखिए यहीं पे वो लड़का फंसा है कि सर दो से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे क्यों हुआ है। अब देखिए नीचे क्या है, पाँच है, ध्यान से समझिएगा। हम क्या बताए थे, दो का पावर एम गुणे पाँच का पावर एन, ये वाला प्रोसेस होना चाहिए।
बताए थे पिछले पार्ट वन में। तो ये इसमें क्या है, पाँच है, क्या नहीं है, तो ये नहीं है, इसीलिए ऊपर नीचे दोनों में दो से मल्टीप्लाई हुआ है। अगर यहाँ पे दो होता तो ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई होता, पाँच से। ठीक, क्लियर हो गया। जो है वो ठीक है, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो नहीं है, समझ जाइएगा। अब मल्टीप्लाई कीजिए, टू टू जा फोर और पाँच दूनी दस, तो इसको जीरो पॉइंट फोर लिख देंगे, यही हो जाएगा आपका आंसर। एकदम क्लियर, हम हट जा रहे हैं, आराम से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इसका नोट्स आज जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा एक्सरसाइज फोर, इसका नोट्स आपको टेलीग्राम ग्रुप में, यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, साथ ही फेसबुक और इंस्टाग्राम का भी लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई भी इंफॉर्मेशन होता है वहीं पे भेज देते हैं। चलिए इसको नोट कीजिए, उसके बाद हम मिटा के क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन आपको स्क्रीन पे दिखेगा और नहीं भी दिखेगा तो हम यहाँ पे पढ़ के बता देंगे। वैसे दिखेगा, दिखेगा क्यों नहीं यार, हम हमारे सामने बुक है, हम आप देखते रहते हैं, तुम लोगों को तो दिखेगा ही सब चीज़। और ध्यान रहे कि केवल आठ मई तक थोड़ा वीडियो हो सके तो दो दिन तीन दिन बीच करके आए, उसके बाद वीडियो कंटिन्यू हो जाएगा। ओके, क्योंकि जानते हैं, पता ही थे, वजह बताए थे, वजह यह है कि मेरा एग्ज़ाम है, पता ही है, तो थोड़ा सा आठ मई तक मैनेज कर लीजिए आप लोग, आठ मई या दस मई या मैक्सिमम पंद्रह मई तक, उसके बाद वीडियो कंटिन्यू हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिखेगा, हम यहाँ पे पढ़ भी रहे हैं। निर्धारित कीजिए कि वह संख्या तिरालीस दशमलव, क्वेश्चन नंबर थ्री, तिरालीस दशमलव एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यही है ना, सात आठ नौ, परिमेय संख्या है या नहीं। पहले तो ये बताना है कि ये परिमेय संख्या है कि नहीं है। उसके बाद बोल रहा है कि यदि यह परिमेय संख्या है तो क्या पी बाई क्यू के रूप रूप की है, अगर है तो क्या हम इसे पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं। उसके बाद बोला है तो क्यू के अभाज्य गुणनखंड के बारे में आप क्या कह सकते हैं। कुछ नहीं करना है, तो क्या करना है, छोड़ दीजिए, मत बताइए। चलो देखो <laughs> यहाँ पे आपको सबसे पहले इसी को पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त करना है। कैसे, तो इसको आराम से किए, दशमलव उड़ा तो नीचे आया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो हाँ भाई पी पी बाई क्यू के रूप में हो ही गया, देख ही रहे हो। अब यहाँ पे मार्कर बदल ले रहे हैं, थोड़ा हो रहा है। अब यहाँ पे आपको इसी को कैसे लिखना है, ऐसे देखिए four by three point, sorry point नहीं अब देना है, जब एक बार इसको फ्रैक्शन में बदल दिए पी बाई क्यू के रूप में तो पॉइंट अब नहीं देना है। One two three four five six seven eight nine, फिर जैसे लाइन है उसे वैसे लाइन, कितना जीरो एक पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दस पे नौ जीरो, कोई समस्या नहीं। जो ऊपर लिखा था उसको दशमलव को उड़ाएं, उतना जीरो बैठा दिए, जीरो बैठाने के बाद उतना जीरो हम इंडिकेट कर दिए फ्रैक्शन में। अब यहाँ पे इसको हम ऐसे लिख सकते हैं चार तीन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ बट्टे में दस को क्या हम दो गुणे पाँच का पावर नौ नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं ना। दस को क्या हम दस को दो गुणे पाँच लिख सकते हैं? एकदम लिख सकते हैं, पाँच दूनी दस। यहाँ तक किसी को समस्या हम हट रहे हैं, समझो आराम से। उसके बाद कुछ नहीं है, इसी को अलग करके बता देना है कि, कि इसे हम दो के पावर m और पाँच के पावर n के रूप में लिख सकते हैं कि नहीं। तो अब यहाँ इसके बाद यहाँ पे लिख लो, चलो यहाँ पे लिख लो। यहाँ के बाद चलिए यहाँ पे आ जाइएगा, one four sorry four three one two three four five six seven eight nine बट्टे में दो का पावर नौ गुणे पाँच का पावर नौ, बस यही लिखना था, इसी के रूप में इसको दर्शाना था। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है लास्ट वाला जो आपका क्वेश्चन में था कि क्यू को हम क्या हम अभाज्य गुणनखंड के बारे में आप क्या कह सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसको पी बाई क्यू के रूप में लिख दिए, पी बाई क्यू के रूप में लिखने के बाद अभाज्य गुणनखंड के रूप में भी व्यक्त कर दिए। अब यहाँ पे लैंग्वेज आपको लिखना है कि जब इसको हम ये कर दिए दो के पावर m और पाँच के पावर n के रूप में व्यक्त कर दिए, तो बस इसी को लिख दीजिए कि हम four point four three point one two three four five six seven eight nine को पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं और इसे, इसका नोट्स आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, निश्चिंत रहिएगा। यहाँ पे चीज़ों को समझिए। और इसे दो का पावर m गुणे पाँच के पावर n के रूप में के रूप में व्यक्त कर सकते हैं।
ओके, कोई समस्या? हट जा रहे हैं, आराम से देखिए, एकदम सेम यही प्रोसेस रहेगा। जो लैंग्वेज लिखवाए हैं आपको बस वही लिख देना है। जल्दी देखिए इसको, फिर हम मिटाएंगे क्योंकि आज का वीडियो ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है और लास्ट में शायरी सुनाएंगे। और शेयर अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर करेगा सब कोई, अपना समय काट के तुम लोगों को पढ़ा रहे हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया कि इसको पॉइंट हटाएं, फ्रैक्शन में किए पी बाई क्यू के रूप में, और इसका जो जितना जितना सुना उतना इस पर सुना बैठा दिए। अब उसी को दो बट्टा पाँच के रूप में व्यक्त, और दो बट्टा पाँच के रूप में व्यक्त करने के बाद दो के पावर एम और पाँच के पावर एन के रूप में व्यक्त किए। अब बस स्टेटमेंट तुम्हारे सामने है, हो गया। स्टेटमेंट अपने से भी बना के लिख सकते हो। चलो क्वेश्चन नंबर तीसरा का दूसरा, जितना हो सके हम आप लोग से यही रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग यूट्यूब पे जो लोग भी पढ़ रहे हैं, आप मेरा मदद बस इसी तरफ कीजिए कि एक लड़का, कम से कम एक लड़के को, आपका बेस्ट फ्रेंड तो होगा ही, उसको ही कम से कम शेयर कर दीजिए। हम कहाँ कह रहे हैं कि 500 लोगों को शेयर कीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है, इसमें एकदम इजी क्वेश्चन है, लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है। देखिए zero point zero point one two zero one two zero zero one two zero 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 one two zero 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 one two और डॉट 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 ऐसे जा रहा है। पूछ रहा है कि क्या परिमेय संख्या है और ये किस प्रकार का दशमलव प्रसार है। अब देखिए हम बताए थे कि दशमलव प्रसार में आपको क्या करना है, क्वेश्चन दिखा होगा, ठीक। जो संख्या भाग देने पे शेष फल में जीरो आ जाता है वो कैसा होता है, शांत दशमलव का। और जो कटता नहीं है बढ़ते चला जाता है, इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में हम बताए थे, उसको क्या बोलते हैं, अशांत दशमलव। तो ये कट रहा है नहीं, तो इसको सॉल्व करने के चक्कर में नहीं पड़ना है। सीधे आप लोग लिखिए कि यह यह दशमलव प्रसार दशमलव प्रसार अशांत प्रवृत्ति का है, ठीक। उसके बाद इसलिए यह अपरिमेय है। बस कुछ नहीं करना है, काम खत्म। जब हम देख ही रहे हैं कि कट नहीं रहा है तो अशांत, काम खत्म, यही क्वेश्चन में पूछा है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तीन का तीसरा, इसी का तीसरा, यहाँ पे कोई समझ लीजिए, देख लीजिए, कोई डाउट होगा तो फिर से हम बता रहे हैं कि जो कट जाए वो शांत, जो नहीं कटे वो अशांत। बताए थे इंट्रोडक्शन वाला वीडियो में, जो लड़के नहीं देखे हैं देख लीजिएगा। चलिए इसी का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर टू था, तीसरा का दूसरा का था। चलिए अब इसको मिटा के तीसरा का हम तीसरा पे आ रहे हैं।
चलिए अब यहाँ पे आपको देखना है फोर पॉइंट क्वेश्चन नंबर थ्री का थ्री, फोर पॉइंट दशमलव one two three four five six seven eight nine पे टोपी। अब देखिएगा, बहुत लोग टोपी का मतलब नहीं जानते हैं। क्वेश्चन में सिर्फ यही बताना है कि यह दशमलव प्रसार कैसा है, ठीक, शांत है या अशांत है, और उसके बाद अगर शांत है तो कैसा है, परिमेय संख्या होगा कि अपरिमेय संख्या होगा। समझिएगा ध्यान से। टोपी का मतलब, टोपी का मतलब कोई संख्या कट नहीं रहा है, रिपीट हो रहा है। अब समझिएगा, जैसे इसका मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ के बाद फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ रिपीट हो रहा है, फिर नौ आएगा, फिर नौ के बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ रिपीट हो रहा है। टोपी हम इसलिए बोल रहे हैं कि आप समझ पाए, उसको रेकरिंग बोलते हैं इंग्लिश में। यहाँ पे आपको लिखना है कि four three one two three four five six seven eight nine. अब यहाँ पे टोपी टोपी, यहाँ पे आपको चीज समझना है। पीछे वाले क्वेश्चन में अशांत था लेकिन वो अपरिमेय था, यहाँ पे अशांत है, ठीक। सबसे पहले तो लिखिए यह अशांत प्रवृत्ति का है, अशांत दशमलव प्रसार है, ठीक। पहले एकदम लैंग्वेज आप अपने से भी लिख सकते हैं, यहाँ पे हम आपको सब चीज़ समझाते हैं, और अलग अलग टीचर अपने लैंग्वेज को अपने अपने तरीके से लिखवाते हैं, हम अपने तरीके से लिखवाते हैं। यहाँ पे अशांत क्यों है भाई? क्योंकि ये कटेगा नहीं, ये रिपीट होते चलेगा। नौ के बाद फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, फिर नौ के बाद फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ आ जाएगा। अब यहाँ पे यह अशांत है तो ठीक है भाई, तो क्या हम इसे पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं? अब देखिए पता कैसे करना है, ये फोर है, फोर थ्री पॉइंट, तो पॉइंट को जब हम ऊपर उड़ाएंगे हवा में, हवा में माने अंतरिक्ष में, तो नीचे एक दे के उतना जीरो करेंगे, समझ में आ रहा है? जैसे मान लीजिए दो दशमलव चार है और उसके पीछे दो है इतना, तो इसको हम उड़ा के ऐसे कर लिखते हैं ना, तो क्या हम इसको भी लिख सकते हैं? तो हाँ भाई, पी बाई क्यू के रूप में तो लिख ही सकते हैं। तो पहले इसको लिखते हैं कि हाँ प्रसार है, हम इसे P by Q के रूप में लिख सकते हैं। एकदम आसान भाषा में इसी तरफ लिखिएगा, नोट्स आप लोगों को टेलीग्राम में मिल जाएगा। P by Q के रूप में लिख सकते हैं, और Q क्या है पता ही है, नीचे वाला टर्म होता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में आपको इंडिकेट किया हुआ था, तो क्या जब आप इसका अभाज्य गुणनखंड बनाते हैं, यानी यहाँ पे लिख लीजिए Q का अभाज्य गुणनखंड, Q का अभाज्य गुणनखंड में दो और पांच के अतिरिक्त अन्य भी शामिल है। बस इससे ज़्यादा आपको नहीं लिखना है, ये हम अपने लैंग्वेज में लिखवा रहे हैं, ठीक है। फिर से समझिएगा, इसमें केवल यही बताना था कि क्या हम इसको पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं, तो हाँ लिख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये पूछा था कि ये शांत है कि अशांत है, तो जब कटेगा ही नहीं तो वो अशांत है। अब इसके बाद पूछा है कि जो दो का पावर एम और पाँच का पावर एन, ठीक, इसके रूप में व्यक्त हो सकता है, व्यक्त तो हो रहा है, लेकिन इसके अलावे जो Q है यानी नीचे गुणनखंड में P by Q होता है ना, P by Q, तो ये नीचे वाले गुणनखंड में हमको दो का पावर m और पाँच के पावर n के अलावे भी चीज़ें मिल रही हैं। बस यही आप हमको बता देना है, यही हम यहाँ पे भी बताए हैं। चलिए नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपको इसका पीडीएफ एक्सरसाइज 1.1 से लेके आज आपको एक्सरसाइज 1.1 से लेके 1.4 तक पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में भेज दिया जाएगा। ओके, और ध्यान रहे ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, अब आपको इसका एमसीक्यू का चैप्टर मिलेगा। एमसीक्यू किसका? इसी चैप्टर का। ओके, एमसीक्यू हर सब्जेक्ट का आ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में, क्योंकि सही और सटीक तैयारी हमारे चैनल पे कराई जाती है, बिना मतलब का लेन देन नहीं कि मिलाते गए, ये होते गया, वो होते गया, नहीं, वो सब नहीं। हम समझ रहे हैं एक लड़का जो क्लास टेंथ में उसको क्या चाहिए और कैसे चाहिए। चलिए अब आते हैं शायरी पे। माइक ले ले रहे हैं आगे, जैसे पिछले बार लिए थे। देखिए लड़का हमको भेजा है, इस लड़के के अंदर मोटिवेशन बहुत ज़्यादा है। बोला है कि सर मेरा शायरी पढ़ लीजिएगा, आ, बोला है कि नाम मत बताइएगा, बहुत ईमानदार आदमी है। बोला है कि सर किस्मत की इतनी औकात नहीं जो मेरी मेहनत को दबा सके। वाह क्या जुनून है इस लड़के के अंदर।
मेहनत करने पे भरोसा रख रहा है। किस्मत सही है अपने जगह पे है, लेकिन मेहनत अपने जगह पे है, और मेहनत के बल पे किस्मत को दबा सकते हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत शानदार बात बोला है लड़का। आप लोग भी भेजिए, जिसका सबसे बेस्ट होगा उसका हम पढ़ देंगे। ओके, और नाम के साथ पढ़ देंगे। इस लड़के ने मना किया था कि सर मेरा नाम मत लीजिएगा, इसलिए हम नाम नहीं लिए थे। ओके, मिलते हैं, इसका एमसीक्यू आएगा उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, गुड बाय, टेक केयर।